तिके गवर्नर साब का स्टेटमेंट पे आप कोई धान देने की ज़ुरत नहीं है, वो यहां से चले गए है, वो हम से बुजूर्ग है, अनुभवी है, गवर्नर पत से उतरने के बाद जो कॉमेंट किया है, उनकी राजनेतिक कॉमेंट है, हम उनको राजनेतिक दवाब दे स लगते हैं, लेकिन महारश्टा के सरकार बहुमत में थी, वो कैसी बनी और क्यू बनी, उस मामले में पढ़ने का गवर्नर का अधिकार नहीं, बहुमत है, बहुमत की सरकार बनी, और बहुमत की सरकार और कैबिनेट ने जो शिफर्स की है, उसको मंजूर करना आपका काम होत अर उसलिए राजभावन और सरकार में संगर्श हुआ है, इस देश में सभी संस्ताय खतम हो गई है, मार दी गई है, हत्या हो गई लोक्षाई की, लोक्तंत्रगे, तो अब एक आशा है, सरवच्चो नयायल है, सुप्रीम कोट, वो हम जाएंगे और नयाय की गुहार लगा करने दीजे, और क्या कर सकते हो, चोर होता है, कहां भी गुषता है, अब बड़ा चोर होता है, उनको लगता है, कि मैं देश का मालिक बन गया हूँ, लेकिन चोवकिदार नहीं है, चोवकिदार यहां की जनता है, मराठी जनता है सर, चिंदेगर असा मनता है, कि तुम्ची कासदार की दोक्याता, आमि तुम मला गीप जारी करना रहा हूँ, जारी बात करते हो उसके बारे में, क्या कहना चाहोगे, इग्जैटली आपको यह जो फिगर्स है, वो कहां से पता चब रहे, क्या कर रहे है, क्या कर रहे है, क् कि मैंने सच बोला है, जो पार्टी, जो नेता, एक शाका प्रमुक, वो लोगों ने एक रेट कार्ड बनाया, रेट कार्ड इस राज जम्मे उस देश में कभी रेट कार्ड ने बनाता, खरिद फरोश के लिए, अगर मुंबई का वर्पोरेटर खरिद ना है, तो उसकी एक किम्मत है, 2 करोड रुपया, मले को खरिदना है, तो 50 करोड रुपया, किम्मत लगाई, रेट कार्ड लगाया है, एमपी है, 75 करोड, 50 करोड झाल